हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRCTC के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स अगर IRCTC में अगर आप देखेंगे तो अभी एक कंसोलिडेशन वाला फेज चलता हुआ देखने को मिल रहा है। लगातार स्टॉक अगर आप देखेंगे तो एक लेवल के आसपास कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिल रहा है। नौ सौ रुपये का एक बेसिक हर्डल आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। बट फ्रेंड्स स्टॉक के ऊपर एक रिपोर्ट निकल के आई है एक दिग्गज ब्रोकरेज की, उनका क्या मानना है स्टॉक पे वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है as a share holder. Because याद रखिएगा जब भी आप किसी कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो ब्रोकरेज रिपोर्ट्स पढ़िए। देखिए बाद में विश्वास करना ना करना वो सबके ऊपर है, आपके ऊपर है, आपकी अपनी थिंकिंग के ऊपर है। बट क्या खबर निकल के आई है वो जानना हमेशा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। एंड ऐसी एक खबर निकल के आई है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एंड यहाँ पर क्या रखना चाहिए आपको टारगेट स्टॉक का कल के लिए यानी मंडे के लिए, और क्या अगर कोई डिप मिले तो बाय करें या फिर कल आपको बढ़िया तेज़ी होती हुई देखने को मिलेगी। और इस पूरे हफ्ते के बारे में बात करेंगे कि टारगेट क्या रहता है वो देखने को मिल सकता है, because अगला हफ्ता बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि बजट आने वाला है। तो उससे पहले मार्केट के अंदर क्या होता हुआ देखने को मिलेगा उसके बारे में इस वीडियो में पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स अगर IRCTC के बारे में बात करें तो डेफिनेटली देखिए फ्राइडे के सेशन में एक प्रॉफिट बुकिंग सी बनती हुई देखने को मिली। स्टॉक ऑलमोस्ट टू परसेंट के आसपास आपको डाउन जाता हुआ देखने को मिला। एट सिक्सटी थ्री की क्लोजिंग प्राइस थी, ग्यारह रुपये, माफ कीजिए सत्रह रुपये चालीस पैसे गिरता हुआ देखने को मिला, ऑलमोस्ट टू परसेंट की गिरावट। एंड अगर इस हफ्ते की बात करता हूँ तो ये हफ्ता काफ़ी बढ़िया नहीं रहा है स्टॉक के लिए। पाँच परसेंट के आसपास स्टॉक आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। एंड लास्ट वन मंथ में अगर आप देखते हैं तो टू पॉइंट फाइव सेवन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स डिलीवर करता हुआ देखने को मिला है। देखिए IRCTC का एक स्टॉक जो था, मतलब IRCTC का जो स्टॉक था वो डेफिनेटली अपने आप में काफ़ी बढ़िया कामकाज कर रहा था। और सबसे पहली बात क्या है कि ये एक ऐसा स्टॉक बन चुका था जो सबसे ज़्यादा फेवरेट पीएसयू था हर एक शेयर होल्डर का। बट अगर आप देखेंगे हाल फिलहाल में काफ़ी कुछ बदलता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक की गति तो रुकी है डेफिनेटली, उसमें कोई डाउट नहीं है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है ना, बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही है जो डेफिनेटली देखने वाली बात है। और अगर आप नोट करेंगे तो देखिए IRCTC का गिरना तब से चालू हुआ था जब से क-, सरकार की तरफ से एक बार खबर निकल के आई थी कि पचास-पचास परसेंट का रेवेन्यू शेयर आपको करना पड़ेगा सरकार के साथ। उसके बाद सरकार ने वापस से उस फैसले को लिया, उसमें कोई डाउट नहीं है। बट अगर आप देखेंगे तब से इसकी स्टॉक की जो चाल है वो थोड़ी सी धीमी होती हुई देखने को मिली है, ये आपको देखने को मिल रहा है। और अब इसी पे एक रिपोर्ट निकल के आई है और जो ब्रोकरेज है वो है I I F L securities. इनकी एक बड़ी रिपोर्ट निकल के आई है। देखिए IRCTC के ऊपर क्या रिपोर्ट है, सबसे पहले इसको समझ लेते हैं। तो देखिए IRCTC share खरीदे या बेचे, इस पीएसयू स्टॉक के लिए आईआईएफएल की क्या है सलाह। तो देखिए ब्रोकरेज हाउस आईआईएफएल ने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि यदि सरकार IRCTC में और हिस्सेदारी बेचती है अभी तक देखिए कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन ये मान के चल रहा है कि अगर आगे कुछ बेचा जाता है तो आप मान के चलिए इसके अंदर जो टिकट बुकिंग इंजन है, जो मोनोपोली है, सबसे बड़ी बात क्या है कि IRCTC एक ऐसा मोनोपोली स्टॉक है जो आपको देखने को मिलेगा, बहुत बढ़िया ग्रोथ दिखाया है। बट सबसे बड़ी बात क्या है कि ये मान के चल रहे हैं कि अगर सरकार आगे चल के हिस्सेदारी बेचती है, जैसे अगर आप देखेंगे अभी पी एस यूज़ में सरकार प्राइवेटाइजेशन कर रही है, स्टेक बेच रही है अपना, तो ये भी एक पी एस यू है। और अगर सरकार इसमें आगे चल के पी एस यू में अपनी हिस्सेदारी बेचती है और टिकट बुकिंग इंजन को मोनोपोली नहीं रहने देती है, तो ये इनके लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता है। पूरी रिपोर्ट एक बार हम देखिए डिटेल में पढ़ते हैं, फिर आपको डेफिनेटली बहुत कुछ समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पे IRCTC ने कहा है कि हम आपको बिकवाली की सलाह देते हैं, आईआईएफएल ने कहा है कि हम आपको बिकवाली यानी सेल की सलाह देते हैं। क्यों देते हैं? Because उनकी मान के, उनकी मानने की राय है कि देखिए जिस प्रकार का रिस्क रिवॉर्ड अभी यहाँ पे बनता हुआ देखने को मिल रहा है, जो अनरिजर्व्ड है, जो टू एस इंजन की आय और इंडियन रेलवे से तेजस ट्रेन पर दिए जाने उच्च फिक्स्ड चार्जेस को लेकर रेगुलेटरी रिस्क को देखते हुए ऐसा किया गया है। देखिए अभी अगर आप देखेंगे बहुत कुछ होता हुआ देखने को मिला है। तेजस जो एक्स, तेजस ट्रेन है जो उनके साथ बहुत कुछ होता हुआ देखने को मिला है। इसमें देखिए उनका एक राय है, उन्होंने कहा है कि ब्रोकरेज ने कहा है कि देखिए अगर IRCTC में और हिस्सेदारी सरकार बेचती है, because देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सरकार को हिस्सेदारी नहीं बेचनी है। मोनोपोली अगर आपको देखिए बिजनेस रखना है then आपको इसको होल्ड करना पड़ेगा। और अगर अभी आप देखेंगे सरकार का जिस प्रकार का रणनीति चल रही है वो डेफिनेटली ज़्यादा सेल साइड पे, इसमें कोई डाउट नहीं है। सरकार ने अगर आप देखेंगे हाल फिलहाल में काफ़ी कंपनीज को प्राइवेटाइज करने के बारे में बात भी किया है एंड बहुत सारी कंपनीज में अपना स्टेक कम भी किया है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है और इसलिए देखिए उनकी बिकवाली की सलाह है। और वो मान के चल रहे हैं कि अगर ऐसा होता है, मीडिया रिपोर्ट्स की माने सामने आने हैं कि रेल, रेल मंत्रालय रेलटेल का IRCTC के साथ मर्जर का विचार कर रहा है, यानी अगर रेलटेल देखिए IRCTC के साथ जुड़ता हुआ देखने को मिल जाता है तो दोनों के बिजनेस अलग नेचर के, इसलिए जो रिस्क है वो काफ़ी पैदा हो जाएगा। रेलटेल प्लस IRCTC दोस्तों अगर आपको ये होता हुआ देखने को मिलता है इस बजट के अंदर, आप मान के चलिए बहुत सारे ऐसे अनाउंसमेंट्स होते हुए देखने को मिलेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं बेसिकली IRCTC के लिए। और यही माना जा रहा है कि देखिए इन दोनों का जो बिजनेस है वो अगर अलग है और इनको अगर देखिए मर्ज कर दिया जाएगा तो जो रिस्क है, जो रिवॉर्ड है, वो डेफिनेटली देखिए सही नहीं बैठेगा। और इसलिए देखिए ये सलाह कर रहे हैं कि आप बेचिए, यहाँ पर बिकवाली कर सकते हैं। और जो टारगेट दिया है वो सात सौ पैंसठ रुपये का दिया है। सात सौ पैंसठ रुपये का दोस्तों उनकी तरफ से टारगेट आता हुआ देखने को मिला है, सात सौ पैंतालीस रुपये का माफ़ करेगा। बट यहाँ पर वो कह रहे हैं कि अगर ऐसा नहीं होता है then definitely impact नहीं पड़ता हुआ देखने को मिलेगा, इन स्टॉक आपको मोमेंटम में ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। अब हो क्या रहा है, सबसे बड़ी बड़ी बात ये आप समझिए, because देखिए हो क्या रहा है, अगर आप देखेंगे लास्ट कुछ एक साल में बहुत कुछ होता हुआ देखने को मिला है। IRCTC का स्टॉक में एक बहुत बड़ी तेज़ी भी होती हुई देखने को मिली है, उसके बाद एक बड़ी गिरावट भी होती हुई देखने को मिली, बाद में वो गिरावट सारी देखिए समाप्त हो गई। बट यहाँ पर देखिए पेशेंस वाला गेम चल रहा है अभी। पेशेंस वाले के साथ साथ क्या है, देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगर आप देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे इसका तो अभी प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी sixty seven point four zero. Promoters कौन कौन है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो गए और बस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ये बेसिकली। तो प्रमोटर्स में अगर आप देखेंगे तो जो उन्होंने उनकी तरफ से स्टेक कम की गई थी एट दिसंबर 2020 67.40% कर दी गई थी। उसके बाद से देखिए पूरा एक साल हो गया, इतनी भी स्टेक कम नहीं हुई है। एफ आई ए अगर आप देखेंगे तो पहले स्टेक जीरो था, जो वहाँ पर जाके अगर आप देखेंगे दिसंबर 2020 तक 8.38% पे आ गए थे। लेकिन अब अगर आप देखेंगे तो हर क्वार्टर में देखने को मिल रहा है कि एफ आई एस अपना स्टेक कम करते हुए देखने को मिल रहा है, 7.06% पे आ गए। और यही देखिए डी आई एस का भी हाल है। डी आई एस अगर आप देखेंगे तो 11.29% एक समय जून तक होल्ड करते थे, लेकिन उसके बाद अगर आप देखेंगे तो 8.48 पे आए और अब देखिए सीधे 4.69 पे। यानी एफ I S और डी I S majorly देखिए आपको स्टेक सोल्ड करते हुए देखने को मिल रहे हैं, जस्ट उसके कारण ही, because यहाँ पे उनको रिस्क काफ़ी दिखता है। बट सबसे बड़ी बात क्या है कि एल आई सी लगातार स्टेक इंक्रीज कर रहा है। एल आई सी देखिए अपने आप में सबसे बड़ा दिग्गज इन्वेस्टर है और अगर आप देखेंगे एल आई सी का लगातार स्टेक इंक्लूजन चालू है। लगातार अगर आप देखेंगे तो एल आई सी इसके अंदर आपको अपनी हिस्सेदारी बनाता हुआ देखने को मिल रहा है, जो अपने आप में एक पॉजिटिव संकेत है काफ़ी इन्वेस्टर्स के लिए। पब्लिक में अगर आप देखते हैं तो देखिए I R C T C blue issue escrow demat account करीबन 12.60% के आसपास होल्ड करता है पब्लिक के अंदर। बट बेसिकली देखिए डर क्या है एफ I I को भी और डी I I को भी कि सरकार आगे चल के कोई गलत फैसला ना ले जिससे इन्वेस्टर्स का पैसा जाए। इसलिए देखिए उनकी तरफ से अगर आप देखेंगे तो लगातार बिकवाली चल रही है और ये बिकवाली देखिए रोकना ज़रूरी है, because अगर आप यहाँ पे समझ के चलिए कि अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत भी नेगेटिव आपको कोई न्यूज़ आती हुई देखने को मिलती है तो ये काफ़ी तेज़ी से नीचे आएगा। बट मुझे लगता है कि देखिए सरकार ने पहले जो गलती की थी उससे काफ़ी कुछ सबक लिया और अगर आप देखेंगे फैसला सही लिया उसके बाद एकदम से, तो ये मुझे लगता है कि होना बहुत मुश्किल है। बट जो ब्रोकरेजेस की रिपोर्ट है वो देखिए बहुत बार आती हुई देखने को मिलती है। मेरी सलाह यही है कि देखिए इग्नोर भी नहीं करना चाहिए, because उनकी तरफ से जो पॉइंट्स उठाए गए उसमें कोई भी देखिए संदेह नहीं है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं for the upcoming future of IRCTC. But ये क्या है यहाँ से कि देखिए लगातार आपको बहुत सारी ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आती हुई देखने को मिलती है, कभी कभार कुछ पॉजिटिव भी आएगी तो कुछ नेगेटिव भी आएगी। अभी ये नेगेटिव आई है तो ऐसा सच कोई डरने वाली बात नहीं है, बट कॉशियस रहना चाहिए। मेरी सलाह ये है कि अभी तो होल्ड करिए, स्टॉक के अंदर मोमेंटम बिल्ड होता हुआ देखने को मिलेगा। जस्ट बजट आने वाला है, बजट में खासकर पीएसयू स्टॉक्स तो काफ़ी तेज़ी से चलते हुए देखने को मिलते हैं। रेलवेज बहुत बड़ा अपने आप में अगर आप देखेंगे हमेशा एक बहुत बड़ा कह सकते हैं कि कारण रहता है कि बजट में एक मेजर अमाउंट आपको जाता हुआ देखने को मिलता है रेलवेज के अंदर। तो बजट डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर देखिए मर्जर हो भी जाता है तो मुझे नहीं लगता कि एक नेगेटिव इंपैक्ट आता हुआ देखने को मिलेगा। आ, हो सकता है कि और बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट आ जाए। तो अभी तो होल्ड करिए। कल के टारगेट्स के बारे में बात करें तो मुझे लगता है कि देखिए IRCTC जिन लेवल्स के आसपास मिल रहा है बाइंग कर सकते हैं। सबसे पहला जो मेरा टारगेट रहने वाला है वो रहने वाला है कल के लिए सात सौ सत्तर रुपये का। देखिए ज़्यादा बड़ा टारगेट आपको नहीं लेके चलना है because market के अंदर अभी थोड़ा सा मोमेंटम शिफ्ट हुआ है एंड यूएस मार्केट भी देखिए फ्राइडे के सेशन में काफ़ी तेज़ी से नीचे आए, तो वहाँ पर अगर कोई गिरावट आती है then definitely दिक्कत पड़ेगी। सात सौ सत्तर नहीं, माफ़ करिएगा, आठ सौ सत्तर का।
आठ सौ सत्तर का टारगेट लेके चलना है पहला। उसके बाद देखिए मुझे लगता है कि स्टॉक अगर आठ सौ सत्तर के आसपास टिक जाता है then eight eighty के पास भी वापस आसानी से जाता हुआ देखने को मिलेगा। मार्केट बस दोस्तों अगर थोड़ा सा भी यहाँ पे सही चलता हुआ देखने को मिलता है then definitely वापस से नाइन हंड्रेड रुपीज़ के लेवल टच होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स अभी तो होल्ड करने की सलाह है, लेकिन हाँ डेफिनेटली इस न्यूज़ के ऊपर भी आप हमेशा ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से वीडियो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.